क्या आप भी बनाना चाहते हैं घर में waterproof bathroom, leak proof bathroom? मैं दिखाने जा रहा हूं आज कि कैसे बना सकते हैं हम leak prof बाथरूम, चाहे वो कमर्शियल साइट हो या रेजिडेंशियल साइट हो। अगर आप ये सारे टिप्स फॉलो करोगे, मैं गारंटी से कह सकता हूं कि 110 साल तक आपके बाथरूम को कुछ नहीं होगा। लीक कम से कम टाइल के साइड से नहीं होगा, क्योंकि 90% लीक जो होता है वो टाइल वाले की गलती होती है। तो मैं अब दिखाने जा रहा हूं कि क्या क्या गलती टाइल वाले करते हैं, लेकिन उसमें हाथ मालिक का होता है ज़्यादा। तो मैं समझाता हूं, आ जाओ। यहां पे है हमारे पास टाइल वाला मिस्त्री, ठेकेदार है आप? आप ठेकेदार है टाइल का?
हाँ ठेकेदार।
हाँ। आप मुझे बताओ, यहां पे आपको टाइल लगाना है इस वाले बाथरूम में, हाँ, कितने स्टेप देंगे इधर?
यहाँ पर
कितने स्टेप दोगे?
दो।
दो स्टेप।
जी।
स्टेप देने से क्या होता है?
स्टेप से ये होगा, इसमें कमोड जो लगेगा वो ऊपर रहेगा दो तीन इंची।
नहीं, वो तो दिखने के लिए, लेकिन का असली फायदा क्या है उस स्टेप का?
हाँ। असली फ़ायदा ये है, जैसे नहाने की जगह हर जगह बाथरूम में नीचे होना चाहिए, ठीक है।
हाँ। हाँ, लेकिन फायदा क्या है सेटअप का? अगर मैं हमेशा कहता हूँ या कोई भी एक अच्छा कारीगर कहेगा कि नहीं बाथरूम को सेटअप दे दो, कम स्पेस रखो, कम स्पेस जो नहाने के जहाँ पे पानी ज़्यादा होगा उसमें क्या फ़ायदा है आप लोगों को?
जी। फ़ायदा तो बताया आपको,
क्या फ़ायदा?
उसमें अच्छा रहेगा, पानी सही से निकलेगा, ठीक है, और कमोड की जगह में ये पानी नहीं जाएंगे।
हाँ। हम्म। आपकी देखो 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 मामला क्या है इसके पीछे राज ये है कि जितना कम स्पेस हम रखेंगे नहाने के लिए उतना इनको स्लोप प्रॉपर निकलेगा। अगर इनको हम बोलेंगे कि 10 फुट स्क्वायर में हमें स्लोप दे दो, नहीं कर पाएगा कोई भी कारीगर दुनिया का। इनको 10 फुट में आधी इंची स्लोप देना होगा, टाइल बाथरूम खराब हो जाएगा, दिखने में सही नहीं रहेगा। तो इसलिए स्टेप्स दी जाती है बाथरूमों के अंदर। आई समझ में यह बात? तो आप मुझे बताओ कि फ्लोर जो आप दोगे, पहले आपने वॉल स्टार्ट किया, नीचे या क्यों रखा है?
फ्लोर लगाने के बाद वो लगेगा।
फ्लोर लगाने के बाद जब फ्लोर हमने लगाया, इधर मैं समझाता हूं आप लोगों को, मानो ये हमारा फ्लोर का लगा, उसके बाद आप ये टाइल लगाओगे, जो गैप बची वो किस साइड गई?
जी। जी। गैप फ्लोर के साइड, दीवार के साइड में।
दीवार के साइड गई।
जी।
इस साइड कौन सा फिलिंग करोगे आप?
अपोक्सी।
हो जाएगा प्रॉपर?
हाँ होगा।
ये तरीका गलत है, ये तरीका गलत है।
क्या?
मेरी बात सुनो, आज के बाद अगर आप लोगों को leak prof बाथरूम बनाना है तो कैसे बनाना है? जब ये लोग वॉल प्रॉपर करेंगे नीचे तक, जहां इनको अंत होगा, अगर एक इंची दो इंची हमारा टाइल डाउन जाएगा कोई मसला नहीं, लेकिन फ्लोर उसके बाद देना होगा और साइड में इसको स्पेसर लगा दो, यहां पे इसका स्पेसर लगा दो और साइड में प्रॉपर इपॉक्सी भर दो। इपॉक्सी अगर आप वॉल में इपॉक्सी नहीं भरोगे तो लेकिन फ्लोर में इपॉक्सी भरना तय है, क्योंकि इपॉक्सी की लाइफ जो है वो कहीं गुना बेहतर है बाकी चीजों के मुकाबले, बाकी सारे केमिकल्स के मुकाबले। ये आपको पता है?
हम्म, एक करोड़ कम
हाँ, ये आपको पता है?
हाँ।
तो आप मुझे बताओ कि फ्लोर में ज़्यादातर लोग अगर दो बाय दो लगाते हो आप लोग टाइल तो क्यों नहीं लगाते हो उसमें इपॉक्सी स्पेसर क्यों नहीं लगाते हो?
देखिए स्पेशल लगाना अच्छी वाली बात है, ठीक है, इसमें लगाते हैं जैसे कस्टमर माननी चाहिए, ठीक है।
हाँ क्यों नहीं लगाते हो फिर? कस्टमर माने या ना माने, लेकिन आप लोगों को तो अपनी बात बोलनी है ना वहाँ पे।
हम बोलते हैं, बाकी मानना या ना मानना उसका काम है, अगर आप नहीं मानिएगा तो हम क्या करेंगे उसमें?
आप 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 ये चीज़ मानते हैं कि कस्टमर गलत काम कराते हैं?
तो कस्टमर सबका अपना अपना डिपेंड है।
नहीं, गलत काम कराते हैं वो लोग।
अगर उसमें स्पेशल डलवाएँगे तो वो ठीक अच्छी रहते हैं, अपोक्सी में लीकेज नहीं होता है।
अगर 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 आप लोग बाथरूम के दीवार के अंदर नहीं डाला दोगे इपॉक्सी, मैं गारंटी से कह सकता हूँ वॉल के अंदर कोई भी इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। इसको आप पूरा फ्लैट लगा दो, पूरा प्लेन टाइल के साथ टाइल चिपका दो, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन फ्लोर चाहे आप एक बाई एक लगाओ, एक बाई डेढ़ लगाओ, दो बाई दो लगाओ, दो बाई चार लगाओ, दो बाई छह लगाओ या दो बाई आठ लगा दो, लेकिन फ्लोर में आपको साइड के कोना को चारों तरफ़ जितने भी स्पेसेस रहेंगे उसको स्पेस देना होगा और वहाँ पे इपॉक्सी भरना होगा। होगा क्या कि जब हमारा टाइल ऐसे आएगा और हमने साइड से इसको ऐसे चिपकाया, मानो यहाँ पे हमने टाइल इसको ऐसे दिया, जो ऊपर की स्पेस रहेगी इसमें आराम से इपोक्सी उतरेगा तो कोई leak नहीं होगा, मैं गारंटी से कह सकता हूँ। बाकी आएगा कोई इंजीनियर दिखाने के लिए और समझाने के लिए, इन जैसे कारीगर, इन जैसे कारीगर हजारों मार्केट में घूमते हैं जो कहने को कुछ करते कहते हैं और, लेकिन करने जब आते हैं ना तो करते कुछ और। हमें पहले जानना चाहिए था कि टाइल का काम, टाइल हमें क्यों लगाना पड़ता है बाथरूम के अंदर, क्या हम सिर्फ इसको जजाने के लिए लगाते हैं या वाटर प्रूफिंग के लिए भी लगाते हैं या इसके अलावा भी कुछ फायदे हैं। तो टाइल लगाने के तीन चार फायदे हैं। सबसे पहली बात, हमारा वॉल जो है ये वाटर प्रूफ बनता है, ये वाटर प्रूफ बनता है वॉल, उसके लिए हम टाइल लगाते हैं। और उसके बाद जो टाइल और उस साइड हमारा प्लास्टर रहता है, ये पकड़ रखता है ज्यादा, इसलिए हम बाहर से बुझ लगाते हैं। अब बहुत सारे लोगों की अपनी अपनी सोच है, लेकिन इसके पीछे जो काम है वो पकड़ करता है दीवार को। तो अगर आप दीवार में टाइल लगाओगे तो टाइल आप इस चीज को लेके मत लाओ कि कौन सा जजेगा कौन सा नहीं जजेगा, टाइल इस चीज को लेके लाओ कि हमें कैसे लगाने वाला होगा। अगर आपके पास सेरेमिक का टाइल होगा, उसके बाद आप स्पेसर में लगाओगे, मैं गारंटी से कह सकता हूं कि कम से कम उसमें 50 साल से ज़्यादा लाइफ होगा, leak नहीं होगा। और कहीं कहीं leak होता है इन लोगों का, वो होता है इन फ्लोर फ्लोर ट्रैप्स की जगह पे। और जहां कहीं पे भी आपके पास 6 फुट, चार बाई छः, पाँच बाई छः का बाथरूम होगा, हर एक बाथरूम में सिटअप होना चाहिए। 20 फुट स्क्वायर, 25 फुट स्क्वायर, 30 foot maximum square के अंदर कोई भी एक टाइल वाला स्लोप ले सकता है। उसके अलावा कोई भी टाइल वाले के दम नहीं है कि जो स्लोप देगा। हाँ, कहने को देगा वो, लेकिन होगा क्या फिर, वो दूर से दिखेगा, वो पट्टी नीचे से वो टीढ़ा होगा। लेकिन इसका आप, इसका एक अपना अंदाज भी है, इसका एक अप, अप, अपना लुक भी है, वो चीज़ें ध्यान रख के काम कराना, क्योंकि आज इनिशियल टाइम है इस सीज़न का, इसलिए मैंने टाइल का काम आप लोगों तक पहुंचाया। और दूसरी बात कि जहां कहीं पे भी टाइल वाला, जरा छोटू, जहां कहीं पे भी टाइल वाला जाएगा टाइल काम करने के लिए तो उसको चाहिए पहले खुद प्लास्टर करना। बहुत सारे टाइल वाले कहते हैं कि नहीं जी प्लास्टर आप करा दो, उसके बाद हम टाइल लगाने जाएंगे। लेकिन मैं कहता हूं कि जो भी टाइल वाला टाइल लगाने जाएगा उसको चाहे जितने भी बाथरूम्स होंगे उसको प्लास्टर खुद करना होगा। भले ही वो पैसा अलग लेगा प्लास्टर से, लेकिन बाथरूम के अंदर टाइल वाले के बगैर मिस्त्री नहीं जाएगा, मिस्त्री को जाना ही नहीं है उसमें। जो भी मैसन होगा प्लास्टर वाला उसको नहीं जाना चाहिए था। हुआ क्या कि यहाँ पे पहले एक मैसन आया था, उसने प्लास्टर किया, आप लोग देख सकते हो ये पुराना प्लास्टर है, ये नया प्लास्टर है। लेकिन ये जो बेसन डाइवर्टर है उसने अपनी साइड इसको खींचा था। पहले ब्रिक वाले ने गलती की, ब्रिक टेढ़ा हो गई थी, नीचे आ, अंदर था ऊपर बाहर था, फिर प्लास्टर जब उसने किया वो भी टेढ़ा किया था दूसरे मिस्त्री ने। अब जब टाइल वाला आया, इन लोगों ने जब शौला किया तो इन लोगों ने दूसरा प्लास्टर चढ़ाया। दूसरा प्लास्टर चढ़ाने के चक्कर में यह बेसन डाइवर्टर अंदर चला गया। अब अगर अभी के टाइम पे मुझे मालिक नहीं बुलाता तो क्या होता कल को हाल, मुझे ये टाइल तोड़ना पड़ता, बाकी चीजें करना पड़ता। तो इसलिए ये सारी चीजें मद्देनजर रख के कि प्लम्बर को भी पहले ही ये दिन याद रखना होगा कि हमें कभी भी साइट पे जाना होगा, मालिक पैसा दे या ना दे, लेकिन हमें अपनी काम को इंप्रूवमेंट लानी है। इस हिसाब से पहले ही प्लम्बर को इतना ध्यान रखना होगा, क्योंकि प्लम्बर एक ऐसा चीज है जिसके अंडर टाइल वाला, बिजली वाला, मैसन, मिस्त्री, कोई भी है, कारीगर, शटरिंग वाला काम कर सकता है, लेकिन प्लम्बर किसी के अंडर काम नहीं कर सकता है। तो याद रहेगा ये चीज। लेकिन प्लम्बर को इतना विजन होना चाहिए, इतनी कैपेबिलिटी होनी चाहिए। मिलते हैं किसी एक वीडियो में, तब तक दीजिएगा अपनी बाइक को इजाजत। अस्सलाम वालेकुम।